Hello friend, this is Dev and you are watching my YouTube channel. So hey guys, again I am here. यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राचीन भारतीय इतिहास का लेखन का एक वीडियो लेकर मैं आप सभी के साथ उपस्थित हूँ। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं history के बारे में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। इसका पहला वीडियो मैंने अपलोड कर दिया है, उम्मीद है आपने उसको देख लिया होगा। अगर आपने उसको देखा होगा तभी आप चीज़ों को यहाँ से कंटिन्यू कर पाएंगे या फिर उसको समझ पाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ें बहुत ही सिंपल तरीके से बताने की कोशिश करी गई है इस वीडियो में और पॉइंट वाइज लेने की आ, कोशिश करी गई है, क्योंकि क्या होता है कई बार पैराग्राफ में चीज़ें कम समझ में आती है, इसलिए मैंने ट्राई किया है कि हर एक चीज़ पॉइंट में बताने की कोशिश करी जाए। तो चलिए फिर शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है आज के वीडियो में। तो देखिए सबसे पहले बात करी जा रही है यहाँ पे प्राचीन भारतीय इतिहास का लेखन। इसका मतलब ये कि जैसे हमारा जो भारतीय इतिहास है, स्पेशली हम प्राचीन भारतीय इतिहास की बात करें तो उसके क्या साक्ष्य हैं, क्या एविडेंस है, हमें कहाँ से जानकारी मिलती है जो हमें ये बताती हैं कि भारतीय जो इतिहास है प्राचीन टाइम में ऐसा था। तो उसके लिए कुछ चीज़ें यहाँ पे फैक्ट के रूप में दी गई हैं। आइए उन सारी चीज़ों को यहाँ पे एक एक करके समझते हैं। बस पेशेंस बना के रखिएगा और प्लीज़ बिलीव रखें कि लास्ट तक अगर आप बने रहे वीडियो में तो ज़रूर आप कुछ न कुछ नया सीख कर ही जाएंगे। सो शुरू करते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, हाँ मैं आपको बता दूं ये स्पेशली फॉर UPSC और जो पीसीएस स्टेट पीसीएस एग्ज़ाम होते हैं उनके लिए उपयोगफुल है, और साथ ही साथ वो सभी वनडे एग्ज़ाम जो जहाँ पे history एज अ सब्जेक्ट के रूप में आती है वहाँ आपके लिए ये बहुत ही मदद करेगी। स्पेशली एसएससी के लिए भी आप कह सकते हैं, बैंकिंग जहाँ भी ये आती है वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे हर एक चीज़ का फ़िल्टर आउट किया गया है। मैं आपको बता दूँ स्टैंडर्ड बुक्स और एनसीईआरटी का समावेशन कर ये भी ये पीडीएफ तैयार किया गया है। तो आपको कहीं से कहीं कहाँ तक जाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक वीडियो में आपको सब कुछ मिलेगा। बस पेशेंस से आप सुनते चलिए। सो बात करी जा रही है, कहा जा रहा है चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के दौरान Kautilya ने अपनी पुस्तक Arthashastra में राजा को इतिहास के आख्यानों को सुनने के लिए कुछ समय समर्पित करने की सलाह दी। आपको पता होना चाहिए जो Kautilya जी हैं वो बहुत ही महान राजनीतिक माने जाते हैं। सो उन्होंने अपनी पुस्तक Arthashastra में, चूँकि नाम ही Arthashastra है तो ऐसा नहीं सोचिएगा कि अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमी की बात करी गई होगी, ऐसा नहीं है। Arthashastra में उसमें बताया गया है राजाओं के कार्यशैली के बारे में कि किस प्रकार से राजाओं का काम होता है या फिर कैसे किया जाना चाहिए। तो उन्होंने इसमें ये कहा है, ये सजेशन दिया है कि जो राजा होते हैं, राजा को इतिहास के आख्यानों को सुनने के लिए कुछ समय समर्पित करने की सलाह दी ताकि उनको चीज़ें पता चले। आगे है इतिहास को पवित्र Veda, Atharvanaveda, ब्राह्मणों और Upanishads के समान पवित्रता प्रदान की गई है। Itihas-Purana इतिहास के ज्ञान की शाखाओं में से एक है। आइए चलते हैं मुख्य पॉइंट में और समझने की ट्राई करते हैं कि क्या है यहाँ पे मुख्य मुख्य चीज़ें।
जैसे अगर बात करें पुराण, तो पुराण क्या होते हैं? पुराण आपको पता है, अगर आपको पता हो तो यहाँ पे 18 मुख्य पुराण हैं और उसमें 18 सहायक पुराण हैं, तो ये आप जरूर याद रखिएगा। 18 मुख्य पुराण हैं और उसी सीक्वेंस में 18 सहायक पुराण हैं। इतिहास के विषय में पुराणों के अनुसार Sarga ये एक पुराण है जिसमें ब्रह्मांड का विकास हुआ है, ऐसा उसमें बताया गया है। Pratisarga एक पुराण है जिसमें ब्रह्मांड का समावेश बताया गया है। Manvantar, जहाँ पे समय की पुनरावृत्ति के बारे में डिस्कस किया गया है। वंश, राजाओं और ऋषियों की वंशावली सूची के बारे में बताया गया है। Vamsanucharita, इसमें कुछ चुनिंदा पात्रों की जीवन कथाएँ बताई गई हैं। तो इससे कुछ हमें साक्ष्य मिलते हैं कि प्राचीन जो भारतीय इतिहास है उसके बारे में कुछ जानकारी हमें प्राप्त होती है और हम उसके थ्रू समझ पाते हैं कि किस प्रकार का वो टाइम था और कैसे लोग रहा करते थे। चलिए आगे देखते हैं। अब बात करते हैं, यहाँ पे कहा जा रहा है पुराणों में दी गई शाही वंशावली के संदर्भ में परीक्षित, जिसे अर्जुन के पोते पोतों के नाम से भी आप कह सकते हैं जाना जाता है, यानी कि उन्हीं के वंशज हैं ये, के शासनकाल को एक बेंचमार्क बेंचमार्क माना जाता था। पुराणों में परीक्षित के शासनकाल से पहले के सभी जो राजवंश हैं या राजाओं का भूतकाल में उल्लेख किया गया है, जबकि बाद के राजाओं और राजवंशों का भविष्य काल में वर्णन किया गया है। मतलब बात यह है कि जो परीक्षित जी हैं उनके पहले जो भी राजा या राजवंश थे उनको भूतकाल में उल्लेखित माना जाता है, लेकिन उनके बाद के जो राजा हुए या फिर जो आने वाले शासक हुए वो भविष्य काल में उनका वर्णन किया गया। यह इस तथ्य का कारण हो सकता है कि पुराण परीक्षित के शासनकाल के दौरान पूरे हुए थे। जैसा कि पुराणों में उल्लेख किया गया है कि परीक्षित का राज्याभिषेक कलयुग की शुरुआत का प्रतीक है। ध्यान रखें, कई बार वनडे एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि किसके राज्याभिषेक के बाद ऐसा माना गया कि कलयुग की शुरुआत हो चुकी है, तो याद रखेंगे परीक्षित जो कि अर्जुन के पोते हैं। आगे समझ लेते हैं, पुराणों के संदर्भ में यह देखा गया है कि प्राचीन भारत के भारत में इतिहास को अतीत के प्रकाश में वर्तमान और भविष्य को प्रकाशित करने के साधन के रूप में देखा जाता था। तो ये पुराणों के संदर्भ में है, जो पुराण हमें कई सारी चीज़ें बताने की ट्राई करते हैं, समझाने की कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से हमारा प्राचीन भारत रहा होगा। आगे चलते हैं, वो आगे समझने की कोशिश करते हैं और इसमें देख लेते हैं कुछ पॉइंट्स और हैं। जैसे कहा जा रहा है कि इतिहास का उद्देश्य व्यक्तियों द्वारा अपने परिवारों, परिवारों द्वारा अपने कुलों, कुलों द्वारा अपने गांवों और गांवों द्वारा जनपद या राष्ट्र और अंततः पूरी मानवता के लिए कर्तव्य और बलिदान की भावना को समझना और विकसित करना था। नहीं, इतिहास का जो उद्देश्य है इसमें आ, किसी इंडिविजुअल की बात नहीं करेंगे, बल्कि व्यक्तियों द्वारा अपने परिवारों, परिवारों द्वारा अपने कुलों और कुलों के द्वारा अपने गांवों और गांवों के द्वारा अपने जनपद या राष्ट्र और अंततः पूरी मानवता के कर्तव्य और साथ ही साथ बलिदान को समझना और विकसित करना बताता है। प्राचीन काल में इतिहास को संस्कृति और सामाजिक चेतना के जागरण का एक शक्तिशाली माध्यम माना जाता था। इसलिए पुराणों का वर्णन हर गांव और कस्बे में, विशेषकर बरसात के मौसम में और त्योहारों के समय वार्षिक अनुष्ठान का एक अनिवार्य हिस्सा था। एफ ई परगिटार और एस सी राय चौधरी ने पुराणों में वर्णित विभिन्न राजवंशों की वंशावली के आधार पर इतिहास लिखने का प्रयास किया। यानी यहाँ पे हम समझ रहे हैं कि जो इतिहास लिखने की परंपरा या फिर इसका जो विकास है कैसे शुरू हुआ, तो ये कुछ व्यक्तियों के नाम है, आप याद रखिएगा, परगिटार और एस सी राय चौधरी, जो बताते हैं कि जो पुराणों में वर्णित चीज़ें हैं जिसमें से विभिन्न राजवंश और वंशावली, उन्हीं के आधार पे इतिहास लिखने का प्रयास किया गया और ये बताया गया कि किस प्रकार से प्राचीन इतिहास रहा था। आगे देखें तो यहाँ पे एक फैक्ट दिया गया है, कहा जा रहा है कल्हण द्वारा लिखित एक जो उनकी रचना है राजतरंगिणी, इतिहास की एक और कृति है जिसे इतिहासकारों के बीच अपने दृष्टिकोण और ऐतिहासिक सामग्री के लिए बहुत सम्मान प्राप्त है। तो ये जरूर याद रखिएगा, राजतरंगिणी। चलिए आगे चलते हैं। अब कुछ विदेशी जो हमारे यहाँ पे आए थे उनके थ्रू भी हमारे भारतीय, स्पेशली प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में कुछ जानकारी मिलती है। उनमें से महत्वपूर्ण यूनानी लेखक जैसे हेरोडोटस, नियर्चस, मेगस्थनीज जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा Plutarch, Arrian, Strabo, Pliny Elder और टॉलमी थे। प्राचीन भारत के इतिहास में यूनानी लेखकों का योगदान भारत के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र तक ही सीमित था। तो मतलब आप देख सकते हैं ये ही वो कुछ क्षेत्र था जहाँ तक ये अपनी लेखनी को चला पाए या फिर यहाँ तक के लोगों के कल्चर और उनके बारे में समझ पाए। चलिए जानते हैं कुछ इन्हीं से, इन्हीं में से इतिहासकारों को, जिनमें से फर्स्ट आते हैं मेगस्थनीज, जो कि कई बार वनडे एग्जाम या स्टेट लेवल के जो पीसेस होते हैं उसमें डायरेक्ट इन्हीं से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो कुछ फैक्ट आप याद रखें, जैसे 324 से 300 ईसा पूर्व के दौरान मेगस्थनी एक यूनानी राजदूत थे, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। याद रखें, कभी-कभी ऐसे एग्जाम पूछ लेता है कि किस भारतीय राजा के दरबार में यूनानी जो एक ट्रैवलर है, यात्री है, वो आया था। तो you have to remember Megasthenes. Megasthenes ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तिका इंडिका, इंडिका कई बार पूछता है इंडिका किसकी रचना है, तो बताना है इंडिका मेगस्थनीज की रचना है। में समकालीन भारत के समाज और राजनीति का विस्तृत वर्णन है। ध्यान रखें, समकालीन भारत के समाज और राजनीति का विस्तृत वर्णन है, लेकिन दुर्भाग्य यह है यह अब हमारे लिए उपलब्ध नहीं है। अब ऐसा बताया गया है कि अब ये प्रेजेंट टाइम हमारे पास उपलब्ध नहीं है। मेगस्थनीज ने एक सौ तिरपन राजाओं के एक समूह के अस्तित्व के बारे में पुष्टि की है, जिनके शासनकाल में अब तक लगभग छह हजार तिरपन वर्षों की समयावधि शामिल थी। याद रखें, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये।
कुछ चीज़ें और जानते हैं इनके बारे में। कहते हैं मेगस्थनीज के लेखन आगे अधिकांश यूनानियों के लिए प्राचीन भारत के बारे में जानकारी का स्रोत थे, जिनमें से डियोडोरस, स्ट्रॉबी और एरियन भी शामिल थे। तो ये कुछ चीज़ें आपको मेगस्थनीज जी के बारे में जाननी है। मैं यहाँ पे एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ, आप इसको दो से तीन बार रिवाइज करेंगे तो ये सारी चीज़ें याद हो जाएंगी। नेक्स्ट यहाँ पे जो पर्सन आते हैं जिनका नाम होता है अलबरूनी, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसको भी आप याद रखेंगे। ये अलबरूनी की इमेज है। इमेजेस के थ्रू हमारे माइंड में क्रिएटिविटी ज़्यादा होती है और हम चीज़ों को लॉन्ग टर्म ज़्यादा तक याद रख पाते हैं। तो बस इनको आप देख लें, इनके बारे में समझने की ट्राई करते हैं। अलबरूनी का जन्म 913 ईस्वी में एशिया के मध्य भाग में हुआ था। वह गाजी के महमूद के समकालीन थे। याद रखें, गाजी के महमूद जो थे उनके समकालीन थे ये। और महमूद के साथ जब उन्होंने मध्य एशिया के एक हिस्से पर विजय प्राप्त की, इसी तरह वे भारतीय संस्कृति के संपर्क में आए। कई बार ऐसा क्वेश्चन आता है कि ये भारतीय संस्कृति के संपर्क में आए कब, तो बताया गया है कि मध्य एशिया के एक हिस्से पर जब इन्होंने विजय प्राप्त की तब इनको पता चला कि इंडियन कल्चर जैसी भी कुछ चीज़ें हैं। अल-बरूनी ने भारतीय समाज का सटीक ज्ञान प्राप्त करने के लिए संस्कृत भाषा भी सीखी, संस्कृत भाषा भी सीखी। उन्होंने दर्शन, धर्म, संस्कृति और समाज से लेकर विज्ञान, साहित्य, कला और चिकित्सा तक बहुआयामी अवलोकन किए। तो ये इनका कंट्रीब्यूशन रहा है। अलबरूनी का कार्य सभी धार्मिक और नस्लीय पूर्वाग्रहों से मुक्त था। मतलब ये नवीनता एक प्रकार से कह लें आप, क्रिएटिविटी या फिर एक नवीनतम विचार की तरफ थे, ये पूर्वाग्रहों से बिल्कुल मुक्त रहे। तो ये एक बड़ी बात थी उस टाइम पर जहाँ पे लोग पुरानी अवधारणाओं को लेकर, पुराने विचारों को लेकर ही चलते थे। तो ये उस टाइम में और नया करने वाले ये पहले व्यक्ति रहे। अलबरूनी की जो मृत्यु है, कई बार फंड एग्जाम में पूछता है, दस सौ अड़तालीस या एक हज़ार अड़तालीस आप कह सकते हैं, में गजनबी सॉरी गजनी यानी कि अफगानिस्तान जो कि वर्तमान में है, में हो गई थी। चलिए अब आगे देखते हैं। अब कुछ फैक्ट यहाँ पे हैं, जैसे जो ईसाई मिशनरी हैं और जो एक ज्ञानोदय है उसके बारे में कुछ चीज़ें जानें। कहा जा रहा है कि सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान ईसाई मिशनरियों का योगदान मुख्य रूप से यूरोप में धार्मिक धार्मिक और राजनीतिक आंदोलनों से प्रभावित था। ईसाई मिशनरी द्वारा भारत पर बड़ी संख्या में रचनाएं की गई, लेकिन इनके लेखन को शायद ही निष्पक्ष कहा जा सकता है। मतलब ऐसा था कि ये किसी एक ही पक्ष को लेकर ज़्यादा लिखा करते थे, तो इसीलिए निष्पक्ष कहा जाना पूरी तरीके से सही नहीं था। और वास्तव में भारत के बारे में सीखने और लिखने में उनकी रुचि उत्साही गतिविधियों से प्रेरित भारतीय समाज और संस्कृति में दोषों को दिखाने के लिए थी। मतलब यहाँ पे उनके द्वारा जो भी चीज़ें वर्णित करी गई, जो भी चीज़ें बताई गई, उसमें निष्पक्ष नहीं रहा। वो कहीं ना कहीं एक ही पक्ष को लेकर ज़्यादा जोर देते थे और जनरली भारतीय समाज और संस्कृति में जो दोष हैं उनको दिखाने की ज़्यादा कोशिश करी गई। तो कह सकते हैं कि ज़्यादा निष्पक्ष नहीं रहा, पर कुछ हद तक कह सकते हैं इन्होंने भले ही दोषों को बताया पर रियलिटी को दिखाया कि ये चीज़ें उस टाइम पे थी जो हमें मदद करती है हमारे भारतीय या फिर स्पेशली प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के लिए। भारत में ईसाई मिशनरियों द्वारा बड़ी संख्या में रचनाएं प्रस्तुत की गई, लेकिन उनमें से कोई भी अल्बरूनी के कार्यों के बारे में करीब नहीं है। मतलब जितना बेहतरीन तरीके से अल्बरूनी ने चीज़ों को समझाया है, बताया है, उतना शायद दूर दूर तक कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं रहा, कोई भी ऐसा ईसाई मिशनरी नहीं रहा जो अपनी रचनाओं में इस प्रकार की प्रगाढ़ता को दिखा सके। आगे बात करते हैं जॉन हॉलवेल, नैथानियल हलहेद और अलेक्जेंडर डॉब सहित यूरोपीय विद्वानों के कुछ अन्य समूहों ने भारतीय इतिहास और संस्कृति के बारे में लिखा था, जो प्राचीन दुनिया में भारतीय सभ्यता की श्रेष्ठता साबित करते हैं। तो ये कुछ और व्यक्ति हैं, इनके नाम आप जरूर याद रखें, जो अपने लेखन के द्वारा भारतीय इतिहास और संस्कृति के बारे में लिखा था, जो प्राचीन दुनिया में भारतीय सभ्यता की श्रेष्ठता भी साबित करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, कहा जा रहा है कि हॉलवेल ने लिखा था कि हिंदू ग्रंथ में ईसाइयों की तुलना उच्च रहस्य रहस्योद्घाटन होता है। मतलब यहाँ पे हॉलवेल जो महोदय जी हैं, उन्होंने ये लिखा कि जो हिंदू, एक मिनट, ओके, सो वो कहते हैं कि हिंदू ग्रंथों में ईसाई की तुलना में, हिंदू ग्रंथों में ईसाई की तुलना में उच्च रहस्योद्घाटन होता है। ये बातें आप याद रखें। हलहेद ने चार युगों को सौंपे गए मानव इतिहास के विशाल कालखंडों पर चर्चा की और निष्कर्ष निकाला कि मानव जाति की संपूर्ण अवधि के लिए कुछ हजार वर्षों की पितृसत्तात्मक दीर्घायु के विचार को मानवीय तर्क अब अब अपने आप में समेट नहीं सकता। तो ये कुछ चीज़ें थी जो मुझे आपको बताना था और यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी कुछ चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। देखिए सीधे हम स्टार्ट कर सकते थे हमारे प्राइमेटिव यानी आदि मानव के चीज़ों से, लेकिन मुझे लगता है कि सबसे पहले आपको बैकग्राउंड पता होना चाहिए, बिकॉज जब तक बैकग्राउंड पता नहीं होगा तब तक चीज़ें समझ में कम आएंगी, और जब चीज़ें समझ में कम आएगी हम लिंक नहीं कर पाएंगे तो अल्टीमेट वो भूलेगी और वही हमको बार बार रिवीजन करना पड़ेगा। इसलिए जो पढ़ें कंप्लीट पढ़ें ताकि उसको दोबारा पढ़ने की आवश्यकता ना पड़े। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस कंटेंट के बाद आपको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि हमें अल्टीमेट समझना ही होता है और समझने के लिए फैक्ट और कुछ कहानी के थ्रू अगर उसको हम समझ जाएं बाय इमेजेस तो इससे बढ़िया और कुछ हो ही नहीं सकता। तो उम्मीद करते हैं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा, और अगर किसी भी प्रकार की क्वेरीज, कोई क्वेश्चन, कोई डाउट हो उसे ज़रूर कमेंट बॉक्स पे लिखें और मैं उम्मीद करूंगा कि आपके हर एक क्वेश्चन को जवाब दे सकूं। चलिए फिर वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है, यूज़फुल लग रहा तो बस लाइक शेयर करें, और अगर नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस को ऑन कर लें ताकि हर प्रकार की अपडेट से आप हमेशा रहें अवेयर। चलिए वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। So till then take care and see you. जय हिंद।